तो दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि Indian Air Force को मॉडर्नाइज करने के लिए अब सबसे बड़ा फोकस है 114 फाइटर एयरक्राफ्ट का tender या फिर कह तो MRCA multi role combat aircraft का tender. और दोस्तों, इस tender के तहत भारत को कई सारे देशों की तरफ से एडवांस और बेहतरीन से बेहतरीन फाइटर एयरक्राफ्टों का Offer किया चुका है और इस लिस्ट में नाम अमेरिकी कंपनी Boeing का भी है। पर अब बताया जा रहा है कि Boeing कंपनी की तरफ से भारत को दुनिया के सबसे fastest heavy duty fighter aircraft offer करने का तैयारी किया जा रहा है। और कंपनी का ये भी कहना है कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये चाइनीज जे सिक्सटीन जैसे एयरक्राफ्टों को काफी आसानी से माउंटेन वॉरफेयर में आउटक्लास कर सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को Boeing की तरफ से नया फाइटर एयरक्राफ्ट को Offer करने का जो तैयारी किया जा रहा है उसके बारे में बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि ये नया फाइटर एयरक्राफ्ट के पास असल में कितना ताकत है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, अप्रैल साल 2018 में Indian Air Force की तरफ से MMRCA 2.0 या फिर कहे तो मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के tender के तहत 114 नया फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदने का इरादे का जिक्र किया गया। असल में ये 36 Rafale एयरक्राफ्ट को खरीदने के बाद India की तरफ से अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सबसे बड़े विदेशी एयरक्राफ्ट को खरीदने का tender है। और इस tender को जीतने के लिए जहां पे Boeing कंपनी की तरफ से प्रयास चलाया जा रहा है तो वहीं पे Boeing कंपनी का सामना कई सारे और महत्वपूर्ण कंपनियों से भी है। रिपोर्ट के मुताबिक इस tender में स्वीडन के तरफ से साब ग्रुप द्वारा निर्माण किया हुआ J S thirty nine Gripen E जैसे एयरक्राफ्टों का जहां पे Offer किया गया है तो वहीं पे रशिया ने अपने दो एयरक्राफ्ट मतलब मिकोयान कॉर्पोरेशन की तरफ से निर्माण किया हुआ MiG-35 और सुखोई डिजाइन ब्यूरो की तरफ से निर्माण किया हुआ सुखोई 35 एयरक्राफ्ट का Offer किया है। फ्रांस ने अपने डैसॉल्ट एविएशन के Rafale एयरक्राफ्ट के एडवांस वेरिएंट और यूरोपियन संघ के तरफ से अपने मल्टीनेशनल कंपनी के द्वारा निर्माण किया हुआ Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट का Offer किया गया, जबकि इसमें Boeing कंपनी को अपने देश के ही लॉकहीड मार्टिन का भी सामना करना पड़ रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक लॉकहीड मार्टिन द्वारा F-21 एयरक्राफ्ट का Offer किया गया है। दोस्तों, Boeing कंपनी की तरफ से सबसे पहले इस tender के तहत अपने मीडियम वेट के F A eighteen super hornet एयरक्राफ्टों का Offer किया गया था। पर पिछले साल खबर यह भी आया कि अमेरिकी गवर्नमेंट की तरफ से Boeing कंपनी को अपने हैवी वेट f-15ex जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को भी India को Offer करने का अनुमति दिया गया। और अब कुछ रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि Indian Air Force के इस tender को जीतने के लिए f-15ex एयरक्राफ्टों के Offer के साथ साथ अपने पुराने एयरक्राफ्ट मतलब Super Hornet एयरक्राफ्ट को इस tender से वापस ले सकता है। पर दोस्तों, साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि अब तक tender के रिलीज नहीं हुआ, इस वजह से Boeing कंपनी समझ नहीं पा रहा है कि इस tender में India के सामने f-15ex या फिर F A eighteen super hornet कौन से एयरक्राफ्ट का पेशकश किया जाए। कंपनी के उच्च अधिकारी का कहना है कि India के तरफ से अपने एयरफोर्स के बेड़े के हल्के वजन के तेजस एयरक्राफ्ट और मीडियम वेट के Rafale एयरक्राफ्टों को देखते हुए एयरफोर्स के स्ट्रक्चर को रिलुक किया जा रहा है। और अगर इस गैप को पूरा करने के लिए Indian Air Force को किसी हाई परफॉर्मेंस भारी वजन के एयरक्राफ्ट का आवश्यकता होगा तो ये आवश्यकता f-15ex द्वारा संपूर्ण किया जा सकता है। दोस्तों, प्रत्युष कुमार जो पहले Boeing India के हेड थे और फिलहाल अमेरिका में f-15ex मतलब ईगल टू एयरक्राफ्ट के प्रोग्राम मैनेजर है, उनके तरफ़ से बताया गया कि F fifteen E X Eagle two असल में Indian Air Force के लिए एक high end ideal fighter aircraft होगा किसी अन्य हाई एंड एयरक्राफ्टों के खिलाफ। F fifteen एयरक्राफ्टों के इन लेटेस्ट वर्जन मतलब ईगल टू वर्जन को लेकर कंपनी का कहना है कि ये दुनिया के सबसे खतरनाक तरीन और सोफिस्टिकेटेड एयरक्राफ्ट है जो चाइना जैसे देशों के एयरक्राफ्टों के खिलाफ सबसे बेहतरीन होगा। जबकि कंपनी का यह भी कहना है कि इसमें हाइपरसोनिक रीटारगेटेबल लॉन्ग रेंज मिसाइलों का भी इस्तेमाल किया जाता है और साथ ही साथ इसमें sophisticated early warning and control equipment है जो लो फ्लाइंग फाइटर एयरक्राफ्टों को भी एक्सटेंडेड रेंज से देख सकता है। और दोस्तों, ऐसे चाइनीज़ थ्रेट को देखते हुए ही कंपनी की तरफ़ से एयरक्राफ्टों में लंबे दूरी तक मार्क करने वाले मिसाइल, ताकतवर radar processor, improve data link capability के साथ साथ अधिक मात्रा में हथियारों को कैरी करने का क्षमता को भी डेवलप किया गया। प्रत्युष कुमार का कहना है कि जो Boeing एयरक्राफ्ट के लेटेस्ट वर्जन मतलब ईगल टू वर्जन है, इसे रूटीन बेस में अपग्रेड किया गया है। और उनका यह भी कहना है कि एयरक्राफ्ट में काफ़ी फ़िज़िकल स्पेस और कंप्यूटेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर है। साथ ही साथ एयरक्राफ्ट के स्ट्रक्चर और इंजन भी इतना ताकतवर है कि इस तरीके के परिवर्तन ये एयरक्राफ्ट झेल सकता है। दोस्तों, Indian Air Force में Boeing एयरक्राफ्टों की भूमिकाओं को बढ़ाने के लिए प्रत्युष कुमार अपने भारत के कार्यकाल के समय से ही काम कर रहे हैं। और रिपोर्ट में बताया जाता है कि उनके ही प्रयास के तहत Boeing कंपनी India को अपने महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म को बेच सका है, जिनमें P eight I Poseidon maritime aircraft से शुरू करके C seventeen Globemaster three heavy lift transport aircraft, Apache H sixty four attack helicopters से शुरू करके Chinook C H forty seven heavy lift chopper तक शामिल है। और दोस्तों, खबर यह भी है कि Boeing के जो F eighteen super hornet एयरक्राफ्टों के नेवल वेरिएंट है या फिर कहे तो कैरियर बेस्ड वेरिएंट है, इसका Offer तो इंडियन नेवी के tender के लिए भी किया गया है, जो फ़िलहाल राफेल का भी इस tender में सामना कर रहा है। दोस्तों, एक बार हम अगर Boeing की तरफ़ से भारत को Offer किए जाने वाले ये ताकतवर F fifteen E X Eagle two एयरक्राफ्टों के बारे में जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि एफ fifteen ई एक्स या फिर ईगल टू F fifteen एयरक्राफ्टों के सबसे रिसेंट मॉडल है। जबकि F fifteen aircraft जहां पे पहले एयर सुपीरियरिटी फाइटर एयरक्राफ्ट के रूप में जाना जाता था, तो वहीं पे F fifteen ई एक्स अब एक मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है। दोस्तों, उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया हुआ F fifteen एयरक्राफ्टों की तुलना में F fifteen E x एयरक्राफ्टों में कई सारे नए चीजों को लगाया गया है और ये एयरक्राफ्ट अब एक मॉडर्न जनरेशन के एयरक्राफ्टों के इक्विपमेंटों से लैस है, जिनमें fly by wire control system से शुरू करके पावरफुल प्रोसेसर और एडवांस इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट तक शामिल है। F fifteen E X Eagle two दुनिया के सबसे फास्टेस्ट और हैवीली इक्विप्ड फाइटर एयरक्राफ्ट है। रिपोर्ट के मुताबिक ईगल टू एयरक्राफ्ट करीब करीब मार्क 2.5 या फिर कहे तो 3100 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से उड़ान भर सकते हैं और वो भी साढ़े तेरह टन या फिर कहे तो तीस हजार पाउंड पेलोड के साथ। इवन इसका रेंज भी अन्य एयरक्राफ्टों की तुलना में अधिक है और रिपोर्ट के मुताबिक ये करीबन 12000 नॉटिकल माइल या फिर कहे तो 2222 किलोमीटर के रेंज तक काम कर सकता है। जबकि दोस्तों, Boeing की तरफ से यह पहली बार ऐसा नहीं कि भारत को F fifteen E x जैसे एयरक्राफ्टों को Offer करने का इशारा दिया गया हो। रिपोर्ट के मुताबिक इससे पहले 8 अक्टूबर 2021 के दिन Indian Air Force के डे के मौके पे अमेरिकी इंजन निर्माता कंपनी प्रिटी विटनी के तरफ से एक ट्वीट के द्वारा बताया गया था कि कैसे प्रिटी विटनी Indian Air Force के एयरक्राफ्टों को इंजन सप्लाई करके खुश है और कई दशकों से इंजनों का सप्लाई कर रहा है। इवन इस ट्वीट में यह भी जानकारी दिया गया था कि प्रिटी विटनी अब F fifteen E x जैसे एयरक्राफ्टों में एफ इंजनों का सप्लाई कर रहा है, जो कि भारत को Offer किया जा रहा है। दोस्तों F fifteen E x एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले F one hundred P W two two nine असल में दुनिया के सबसे कैपेबल फोर्थ जनरेशन की इंजन है, जो खाली ताकत के मामले में ही सबसे आगे नहीं, बल्कि रिलायबिलिटी के मामले में भी आगे है। कंपनी का ये भी कहना है कि दुनिया में जो भी देश एफ़ सिक्सटीन या एफ़ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल कर रहा है, वो आइदर प्रिटी विटनी की तरफ़ से निर्माण किया हुआ एफ़ वन हंड्रेड या फिर एफ़ वन वन ज़ीरो इंजनों का इस्तेमाल कर रहा है। दोस्तों, यहाँ पे रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि अमेरिका का मानना है कि अगर भारत को हाई ऑल्टीट्यूड वॉरफेयर में मतलब हिमालयन पहाड़ी के ऊंचाइयों में चाइना का सामना करना है तो भारत को एक ऐसे एयरक्राफ्ट का आवश्यकता होगा जो खाली लॉन्ग रेंज में नहीं, बल्कि हैवी हथियारों को लेकर लॉन्ग रेंज में उड़ान भर सके, ताकि हाई ऑल्टीट्यूड में ऑपरेशन करने के लिए बाकी एयरक्राफ्टों को जिस तरीके के लिमिटेशन का सामना करना पड़ता है मतलब कम पेलोड और कम फ्यूल के सहारे उड़ान भरना पड़ता है तो ऐसे लिमिटेशन का सामना भारतीय वायुसेना को ना करना पड़े। इवन दोस्तों, अमेरिका एक्सपर्टों का यह भी मानना है कि एफ़ फिफ्टीन ई जैसे एयरक्राफ्ट हाई ऑल्टीट्यूड से उड़ान भर के चाइना के डीप अंदर तक जाके लड़ाई को अंजाम दे सकेगा और इन एयरक्राफ्टों के पास ऐसे हथियार है जो डीप पेनिट्रेशन के साथ साथ चाइनीज़ वायुसेना के जे सिक्सटीन जैसे एयरक्राफ्टों को भी हाई ऑल्टीट्यूड वॉरफेयर में तबाह कर सकता है। दोस्तों, अब चलिए थोड़ा जानते हैं एफ़ फिफ्टीन एयरक्राफ्टों के बारे में। दोस्तों बेसिकली ये जो एफ़ फिफ्टीन एयरक्राफ्ट है, ये सबसे पहले साल उन्नीस सौ बहत्तर में अपना उड़ान भरा था, पर इसे उन्नीस सौ छिहत्तर में अमेरिकी वायुसेना में शामिल किया गया। इन एयरक्राफ्टों के एक एडवांस वेरिएंट एफ़ फिफ्टीन ई या फिर स्ट्राइक ईगल को भी निर्माण किया गया था, जो 1986 में पहला उड़ान भरा और 1988 में अमेरिकी वायुसेना में शामिल किया गया। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को ऑपरेट करने के लिए दो क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है, जिनमें एक पायलट, एक वेपन सिस्टम ऑपरेटर होते हैं। जबकि एयरक्राफ्ट के अगर आकार को देखा जाए तो ये लंबाई में करीबन 19.44 मीटर मतलब 63 फीट 9 इंच के आसपास है और चौड़ाई इसका करीबन 13.04 मीटर मतलब 42 फीट 9 इंच के आसपास है। इसका हाइट 5.64 मीटर मतलब 18 फीट 6 इंच है और इसका विंग एरिया 56.5 मीटर स्क्वायर मतलब 608 स्क्वायर फीट है। एयरक्राफ्ट के एम्प्टी वेट 14,379 किलोग्राम है और maximum take off weight 36,741 kilogram है। एयरक्राफ्ट में दो इंजन का इस्तेमाल होता है और यह असल में प्रिटी विटनी की तरफ़ से निर्माण किया हुआ F one hundred P W two two nine engine है जिसके ड्राई थ्रस्ट करीबन 79 किलोन्यूटन और आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट करीब करीब 129.7 किलोन्यूटन है। एयरक्राफ्ट की अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो हाई ऑल्टीट्यूड में इसके अधिकतम रफ्तार मार्क 2.5 है जबकि लो ऑल्टीट्यूड में यही रफ्तार मार्क 1.2 है। एयरक्राफ्ट के कॉम्बैट रेंज करीबन 1272 किलोमीटर है जबकि इसकी फेरी रेंज करीब करीब 3900 किलोमीटर है। एयरक्राफ्ट 18000 मीटर के ऊंचाई तक जा सकता है और इसके रेट ऑफ़ क्लाइंब करीब करीब 250 मीटर पर सेकंड है। एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाले हथियारों को देखा जाए तो इसमें मेन गन एक 20 मिलीमीटर के M six one A one Vulcan छह बैरल का कैनन है, जिसमें 500 राउंड एमुनेशन रहता है। जबकि इसके अलावा इसमें बताया जाता है करीब करीब 11 हार्ड पॉइंट है, जिसके सहारे ये जो एयरक्राफ्ट है, ये करीबन 10 टन से लेके 13 टन तक हथियारों को कैरी कर सकता है। हथियार के रूप में इसमें M nine Sparrow air to air missile M nine Sidewinder air to air missile और M one twenty एमरैम जैसे एयर टू एयर मिसाइलों का इस्तेमाल होता है, जबकि एयर टू सरफेस मिसाइल के रूप में इसमें AGM sixty five Maverick, AGM eighty four Harpoon, AGM eighty four H K SLAM ER, AGM one thirty, AGM one fifty four J S O W और AGM one fifty eight J S S M जैसे मिसाइल इस्तेमाल होता है। इसके अलावा अमेरिका की तरफ से निर्माण किया हुआ कई तरीके के गाइडेड, अनगाइडेड और क्लस्टर बॉम्ब भी ये कैरी कर सकता है। एवियोनिक्स के रूप में इसके पुराने वर्जनों में Raytheon A N A P G seventy और A N A P G eighty two radar का इस्तेमाल होता है, जबकि इसके अलावा ये radar pod, targeting pod, counter measure system और कई तरीके के इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंटों को कैरी कर सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।